नमस्कार दोस्तों, मैं अंशुल, मैं आप सभी का अपने चैनल टेक एंड टारगेट पर स्वागत करता हूँ। दोस्तों, आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं LTI कंपनी के इंपॉर्टेंट Technical और एचआर क्वेश्चंस। हाँ दोस्तों, ये वीडियो मैं आप सभी की रिक्वेस्ट पर बता आ, बना रहा हूँ क्योंकि आप सभी ने बहुत रिक्वेस्ट की थी कि LTI के इंपॉर्टेंट Technical और एचआर क्वेश्चंस डालिए। दोस्तों, इस वीडियो में मैं मेनली 2019, 2020 और 2021 के क्वेश्चंस डिस्कस करने वाला हूं। इस वीडियो में मेनली 2021 के क्वेश्चंस इंक्लूड होने वाले हैं जो इस साल पूछे गए हैं, बहुत कॉलेजेस में हो गए हैं LTI के इंटरव्यू। तो दोस्तों चलिए और देखते हैं Technical और एचआर क्वेश्चंस। पहले ही बता दूं दोस्तों, Technical क्वेश्चंस इसमें मैंने 25 प्लस इंक्लूड किए हैं, तो सारे क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है और एचआर भी मैंने 10 प्लस इंक्लूड किए हैं। तो पहले हम देखने वाले हैं इंपॉर्टेंट टॉपिक्स होते क्या क्या हैं LTI में पढ़ने के लिए। अगर आप LTI की तैयारी कर रहे हो तो क्या क्या इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं। पहला है दोस्तों basic knowledge on C and C plus plus. आपकी सी और सी प्लस प्लस में बेसिक नॉलेज होनी चाहिए। आप अगर सोच रहे होंगे मुझे जावा आती है, पाइथन आती है, बट हाँ दोस्तों सी मदर लैंग्वेज हो जाती है, इसलिए सी की लैंग्वेज, सी की नॉलेज बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है। और रही बात फिर सी प्लस प्लस की, सी प्लस प्लस सीखने में भी इतना इशू नहीं आता। अगर आपको जावा आती है तो सी प्लस प्लस तो आप आसानी से कर सकते हो दोस्तों। नेक्स्ट है OOPS with real life examples. अगर आपको, आपको ऊप्स आनी चाहिए रियल लाइफ एग्जाम्पल्स के साथ, आपसे इंटरव्यू में मेनली रियल लाइफ एग्जाम्पल्स पूछे जाते हैं। हम आगे Technical Interview questions देखने वाले हैं जिसमें इस साल भी विद एग्जाम्पल बोला गया है बच्चों से कि इसका ये बताओ और फिर एग्जाम्पल बताओ इसका। दोस्तों नेक्स्ट है डीबीएमएस। डीबीएमएस आपकी प्रिपेयर होनी चाहिए। डीबीएमएस में बहुत सारे टॉपिक्स आते हैं, जॉइंट्स आता है, सीक्वल कर लीजिए दोस्तों, फिर एसिड प्रॉपर्टीज कर लीजिए, तो ये सब दोस्तों इसमें इंक्लूड होता है। नेक्स्ट है दोस्तों सीक्वल क्वेरी। सीक्वल क्वेरीज आपको पता होनी चाहिए, डिफरेंट डिफरेंट डीएमएल, डीसीएल आपके बारे में पता होना चाहिए। डेटा मैनिपुलेशन लैंग्वेज कमांड्स कौन सी होती है और डेटा कमांड लैंग्वेज कौन सी होती है। दोस्तों आप सभी इनके साथ फैमिलियर होने चाहिए हो, इतना टिपिकल नहीं जाता, बट हाँ अगर आपने अपने रिज्यूमे में मेंशन कर रखा है सीक्वल या फिर ऊप्स या सी प्लस प्लस, तो हाँ आपसे क्वेश्चन हाई पूछे भी जा सकते हैं। जैसे सीक्वल में आपसे पूछ लिया जा सकता है, जो मेरे अकॉर्डिंग सबसे लाइक सीक्वल के लिए होता है कि सेकंड लास्ट रो निकालिए टेबल में से, तो आप कैसे निकालोगे। माई सीक्वल में तो लोग रो नाम लगा देते हैं, बट सीक्वल में कैसे लगाओगे, तो उसके लिए भी दोस्तों आपको पढ़ना पड़ेगा, आपको देखना पड़ेगा। तो दोस्तों चलिए और डिस्कस करते हैं इंपॉर्टेंट Technical क्वेश्चंस क्या क्या होते हैं। पहला क्वेश्चन है दोस्तों, what is the difference between local variable and global variable. तो आप जब भी डिफरेंस बताओ तो ध्यान रखना, प्रिपेयर करते वक्त पांच याद रखो, पांच प्रिपेयर करो, क्योंकि हम एंड तक तीन ही याद रहते हैं और इंटरव्यू के सामने भी आपको एटलीस्ट तीन बताने पड़ेंगे। और पॉसिबल हो सके दोस्तों लोकल वेरिएबल और ग्लोबल वेरिएबल को कोई एग्जांपल से बताओ, सर लोकल वेरिएबल का नाम ये लेकर या ग्लोबल वेरिएबल का नाम ये लेकर, इससे ये फंक्शन होता है, क्योंकि इससे इंटरव्यूअर उस चीज को रिलेट कर लेगा।
दोस्तों नेक्स्ट है कि what is the difference between call by value and call by reference in C. दोस्तों बहुत ही ज्यादा कॉमन क्वेश्चन है और बहुत ही ज्यादा पूछा जाता है, क्योंकि सी में ये question like, uh, call by value और कॉल बाय रेफरेंस, इवन आप अगर आपने बीटेक में एग्जाम्स सी का अगर आपका एग्जाम होगा ये क्वेश्चन जरूर आया होगा। और इसमें भी ध्यान रखिए, दो से तीन एग्जाम्पल दीजिए और call by call by, uh, reference का एग्जाम्पल दीजिए। कॉल बाय रेफरेंस में इनडायरेक्टली और कॉल बाय वैल्यू में डायरेक्टली होता है दोस्तों। नेक्स्ट है what do you understand by Java virtual machine. अगर आपसे वो पूछे what do you understand by JVM, तो कंफ्यूज मत होइएगा, क्योंकि जेवीएम जावा वर्चुअल मशीन होता है, उसके बारे में आपको बताना है दोस्तों। नेक्स्ट है दोस्तों is delete next main exit और नल कीवर्ड्स इन जावा। ये सारे जो, अ, ये जो वर्ड्स हैं डिलीट नेक्स्ट मेन एग्जिट और नल, क्या एक कीवर्ड है इन जावा में? आपको ये सोच के बताना है दोस्तों, और आपको क्या लगता है और आपके अकॉर्डिंग उसी अकॉर्डिंग से बताना है। अपने टाइम लेकर बताइएगा इंटरव्यू में, इतना हरी मत होइएगा, क्योंकि थिंग्स ऐसी भी हो जाती है कभी-कभी आप ट्राई करते हो तो इंटरव्यू भी आपकी हेल्प करता है, कनेक्ट करता है, इंटरेक्ट करता है। सो इन चीज़ों के बारे में इतना वरी नहीं होना है उस वक्त। नेक्स्ट है difference between overloading and overriding. अब दोस्तों ये भी, अ, ऊप्स का क्वेश्चन है एंड, uh, तो इसको भी अच्छे से प्रिपेयर कीजिए। Difference between overloading and overriding with definition then example. फिर आप इसमें वो भी इंक्लूड कर सकते हो कौन सा रन टाइम में आता है और कौन सा कंपाइल टाइम एक्सेप्शन में आता है। फिर, अ, ध्यान रखिए, मतलब ऐसे ऐसे एग्जा-, ऐसे ऐसे, अ, डिफरेंस दीजिए जो वैल्यूएबल भी हो। आप, अ, ये ना हो एक ही डिफरेंस को रिपीट कर रहे हो, बहुत ईजी मतलब डिफरेंस उनके सामने बोल रहे हो। नेक्स्ट है दोस्तों explain inheritance with an example. दोस्तों यहाँ ये एग्जाम्पल आपसे रियल लाइफ से कनेक्ट करना चाहते हैं। इनहेरिटेंस होता क्या है कि हम अपनी मतलब जो, अ, चाइल्ड, जो चाइल्ड क्लास होती है वो पेरेंट क्लास की प्रॉपर्टीज इनहेरिट कर लेते हो। आप इसका रियल लाइफ एग्जांपल दे सकते हो कि हम बच्चे अपने फादर मदर की कोई चीज इनहेरिट कर लेते हैं, उनकी कोई क्वालिटी या उनकी कोई ऐसी आदत, तो इसको दोस्तों इनहेरिटेंस आप रिलेट कर सकते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों what is the use of try block. दोस्तों ये क्वेश्चन ऊप्स का ये है, ये मल्टीपल थ्रेडिंग में आता है। हाँ, मल्टीपल थ्रेडिंग, मल्टी थ्रेडिंग में ही आता है, अ, उसमें आता है दोस्तों। और ट्राई ब्लॉक, ट्राई ब्लॉक होता क्यों है, अ, और जो एक्सेप्शन होता है वो कहाँ देखा जाता है। ट्राई ब्लॉक के साथ एक दोस्तों कैच ब्लॉक भी होता है, एक फाइनली ब्लॉक भी होता है, उसको भी आप जरूर पढ़ लीजिएगा। ये पूछ लिया जाता है डिफरेंटली, यहाँ ट्राई पूछ लिया है, पूछ लिया है आपसे, अ, कैच ब्लॉक पूछ सकते हैं या फाइनली ब्लॉक भी पूछ सकते हैं दोस्तों। नेक्स्ट आता है व्हाट इज कंस्ट्रक्टर। दोस्तों ये क्वेश्चन पूछते वक्त ये लोग कभी-कभी आपसे डिफरेंस भी पूछ लेते हैं, what is the difference between method and constructor. Constructor में आप सबसे एग्जांपल दे सकते हो कि कंस्ट्रक्टर सेल्फ क्रिएट होता है कि इनबिल्ट हो जाता है एक अपने आप, और बहुत सारे एग्जाम्पल है, मुझे अभी याद नहीं आ रहे, बट हाँ आप इसके एग्जाम्पल दे सकते हो। इसके डिफरेंस दोस्तों आपको जावा टी पॉइंट पे बहुत अच्छे मिल जाएंगे, डिफरेंस भी है कंस्ट्रक्टर एंड उस पर मेथड के बीच में। नेक्स्ट है दोस्तों write a program to swap two numbers without using a third variable. दोस्तों ये क्वेश्चन इसी साल पूछा गया और ये स्क्रीन शेयर करके उस बच्चे से क्वेश्चन पूछा गया था। तो दोस्तों आपको दो नंबर को स्वैप करना है using without using a third variable. तो ये बहुत ही ज़्यादा अगर आप दिमाग लगाओगे दोस्तों बहुत आसानी से हो जाएगा। तो आप सोचिए, अगर आपको इसका सॉल्यूशन चाहिए होगा तो मेरे को कमेंट सेक्शन में बताइए, मैं आपको वो बता दूंगा। और अगर आपके और भी कोई डाउट्स हो तो मुझे बताइए, मैं आपका कमेंट सेक्शन में वो क्लियर कर दूंगा। नेक्स्ट है दोस्तों एक्सप्लेन कैलॉक एंड मैलॉक। दोस्तों मेमोरी एलोकेशन क्वेश्चन है, कैलॉक आता है कॉन्टिजियस मेमोरी एलोकेशन में और मैलॉक मेमोरी एलोकेशन में। ये सी के क्वेश्चन है और ये मस्ट क्वेश्चन होता है, जैसे ग्लोबल वेरिएबल हो गया, कॉल बाय रेफरेंस। सी में दोस्तों मतलब बहुत कम ही क्वेश्चन जो पूछे जाते हैं, call by value and call by reference, calloc malloc, global variables के बारे में पूछ लेता है और थोड़ा बहुत डेटा टाइप्स के बारे में। तो इतना वो इनडेप्थ नहीं जाते, बट हाँ वो आपसे एक्सपेक्ट करते हैं कि आप एटलीस्ट इसका आंसर तो दे ही दोगे। What is merge sort and tell me its time and space complexity. दोस्तों ये भी 2021 का क्वेश्चन है जो इसी साल पूछा गया है। आपको मर्ज सॉर्ट बताना है और उसके बाद उसकी टाइम एंड स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी बतानी है। इवन मर्ज सॉर्ट बताते समय अगर आप एग्जाम्पल से छोटा एग्जाम्पल, छोटी एरे ले लीजिएगा, उसको रिलेट करके उसको मतलब पूरा डायग्रामेटिकली कैसे क्या रन हो रहा है, क्योंकि इसमें टोटल uh, मेरे ख्याल से टाइम लगता है इसमें। फिर टाइम कॉम्प्लेक्सिटी समझाइए कैसे आई, स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी भी बताइए जिससे इंटरव्यू को समझ आए कि बच्चे ने पूरा कंसेप्ट समझा हुआ है मर्ज सॉर्ट का। नेक्स्ट आता है what is what is left and right join. Simply आपको बताना है लेफ्ट एंड राइट ज्वाइन। अगर ये फेस टू फेस हो रहा है तो आप दो डायग्राम बना के बता सकते हो, बहुत इजीली हो जाता है लेफ्ट एंड राइट ज्वाइन। ये दोस्तों डीबीएमएस का क्वेश्चन है, आप ये भी तैयार रखिए। जॉइंट्स के बारे में पढ़ लीजिएगा, क्रॉस ज्वाइन भी पूछा जाता है कभी कभी, क्रॉस ज्वाइन क्या होता है, लेफ्ट राइट और what is the difference between union and union all, ये भी दोस्तों पूछ लिया जाता है, बट ये अभी नहीं पूछा है इस साल, तो what is left and right join पूछा है। नेक्स्ट है explain all the DCL commands. मैंने दोस्तों अभी बताया था डी डीएमएल कमांड्स के बारे में पूछा जाता है, यहाँ इन लोगों ने डीसीएल कमांड्स के बारे में भी पूछ लिया है दोस्तों। तो आपको ध्यान रखिए डीसीएल कमांड समझाते समय थोड़ा बहुत आ, मतलब डिफरेंस भी बता सकते हो आप, डीएमएल में क्या होता है, डीएसएल डीसीएल कमांड्स बेसिकली वर्क क्या करती हैं। नेक्स्ट था what is GP series. GP series आ जाता है दोस्तों ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन। तो ये सीरीज लाइक एपी सीरीज होती है, ये जीपी सीरीज था फेस टू फेस दोस्तों उस बंदे का जिसका मैंने पूछा था, ये इसी साल का है, उसका आ, मतलब उससे स्क्रीन शेयर के साथ उसने अपना नोटपैड खोला था और वहाँ क्वेश्चंस लिखे थे, जीपी सीरीज उससे लिखवाई थी उसी समय।
नेक्स्ट है दोस्तों what is palindrome number. दोस्तों इस साल इतने टफ क्वेश्चन नहीं पूछते इंटरव्यू में भी, बट ध्यान रखिए जब आपसे जीपी सीरीज पैलिंड्रोम नंबर पूछ रहे हैं तो आपको इनका लॉजिक पता होना चाहिए। इवन एक आर्मस्ट्रॉन्ग नंबर होता है वो भी आप ध्यान ध्यान रखिए, और एक फिबोनाची सीरीज होती है दोस्तों, तो उसका भी आप दोस्तों जरूर ध्यान रखिए। इतना इतना इनडेप्थ मत जाइएगा ट्रीज वगैरह पे, पहले अपने बेसिक्स स्ट्रॉन्ग कर लीजिएगा। इवन प्राइम नंबर कैसे फाइंड करते हैं, ऑप्टिमाइजेशन वे पूछ सकते हैं कि प्राइम नंबर का ऑप्टिमाइजेशन वे क्या है फाइंड करने का। लाइक ये भी पूछ सकते हैं वन टू हंड्रेड तक के बीच के प्राइम नंबर आप कैसे निकालोगे। आपसे फैक्टोरियल पूछ लिया जाता है, अगर हम बिग इंटीजर लगा के जब वो निकालते हैं फैक्टोरियल, because टू हंड्रेड या हंड्रेड का एक्सीड जैसी वो करते हैं तो नॉर्मल इंट में स्टोर नहीं होता है दोस्तों। नेक्स्ट है दोस्तों what is the use of static keyword. Static keyword का आपको यूज बताना है, अगर हो सके तो एग्जाम्पल भी बता दीजिएगा, क्योंकि ये भी दोस्तों उप्स का क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों tell me about your project that you have mentioned in your resume. दोस्तों इसी साल का क्वेश्चन है, इस बच्चे ने अपना प्रोजेक्ट इंक्लूड कर रखा था उसमें, इसमें लाइक अपने रिज्यूमे में, तो उससे पूछा गया कि आपने जो अपना प्रोजेक्ट इंक्लूड कर रखा है अपने रिज्यूमे में, प्लीज़ मुझे उसके बारे में बताइए। उसने बहुत ही अच्छे से बताया, इवन उसने ये भी बताया कि क्या-क्या उसने प्रॉब्लम्स फेस किए हैं while doing this project. So it becomes quite mandatory that while explaining a project you should be clear what are the problems you faced and, uh, which are the languages you use and what is the scope of this project in future. So you should be clear about all these things. Next is also how can you change the name of the column. दोस्तों ये क्वेश्चन DBMS का था, ये इस साल का नहीं है, ये शायद, अ, मुझे शायद 2020 या 19 का है। अ, इसमें आपको कॉलम का नेम कैसे चेंज कर सकते हैं आपको इसके बारे में बताना है दोस्तों। नेक्स्ट था what is the difference between drop and delete. Drop and delete का भी सिंपल है, ये भी आप बताइए, DBMS का क्वेश्चन है दोस्तों। DBMS SQL में आता है, सीक्वल में यूज होता है, कभी कभी हमें टेबल को ड्रॉप करनी होती है, डिलीट कॉलम्स करने होते हैं, तो इसका भी ध्यान रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट था दोस्तों what is the difference between primary and foreign key. दोस्तों बहुत सारे क्वेश्चंस मैंने इंक्लूड कर दिए हैं टेक्निकल के, आप खुद ही सोच रहे होंगे कितने सारे क्वेश्चंस हैं। प्राइमरी और फॉरेन की तो बहुत ही ज़्यादा बेसिक क्वेश्चन है। जैसे प्राइमरी की में कोई भी वैल्यू नल नहीं हो सकती, फॉरेन की में हो जाती है, प्राइमरी की यूनिक होती है। तो इससे आपसे एग्जाम्पल्स आपको मतलब ऐसी डिफरेंस बट बताने हैं टोटल तीन, ध्यान रखिएगा दोस्तों। और कोशिश कीजिएगा तीन डिफरेंस बताइए, बट वो तीन डिफरेंस ऐसे बताइए कि वो वैल्यूएबल कुछ ऐड कर रहे हो पॉइंट में, ये नहीं है कुछ भी इजी पॉइंट बताए जा रहे हो आप प्राइमरी और फॉरेन की में। कोशिश कीजिएगा तीन याद रखिए, बट तीन ऐसे याद रखिए जिससे इंटरव्यूअर भी खुश हो जाए।
Tell me something about joins. पहला क्वेश्चन दोस्तों पूछा था उन्होंने, what is the difference, what is left and right join. अब पूछ लिया जॉइंट्स होते क्या हैं, ये इस साल का नहीं है, तो जॉइंट्स के बारे में बता सकते हो, डिफरेंट टाइप्स ऑफ जॉइंट्स क्या क्या होता है, तो आप वो बताइए। What is the meaning of A in asset properties, A का मीनिंग क्या होता है, शायद अकाउंटेबिलिटी है, मुझे खुद ढंग से नहीं याद, तो एसेट प्रॉपर्टीज में ए का मीनिंग बताना है दोस्तों आपको। इनने आपसे पूरा नहीं पूछा है एसेट प्रॉपर्टीज क्या होती है, बट हाँ एसेट प्रॉपर्टी में ए का मीनिंग क्या होता है वो आपसे जरूर पूछा है। नेक्स्ट था how can you find the greatest number if three numbers are given. <laughs> दोस्तों अब, अब होगा क्या, ये क्वेश्चन सभी आंसर दे देंगे, बट इंटरव्यूअर इसमें क्या सोचेगा कि कौन कितना ऑप्टिमाइज्ड वे में इसको आंसर दे सकता है, कौन कितना लॉजिकली सोचकर इस क्वेश्चन को आंसर देगा। तो इस क्वेश्चन में मुझे मालूम है बहुत लोग ऊफ लग, इफ, इफ लगाएँगे, कुछ और दिमाग लगा सकते हैं, कुछ एडिशन करके कैसे भी निकालेंगे। तो देयर इस क्वेश्चन का पूछने का उसका जो वो है माइंडसेट, वो ये नहीं है कि आपको क्वेश्चन आता ही नहीं, वो ये चाहता है कि आप ये क्वेश्चन लॉजिक कौन सा लगाने वाले हो। दोस्तों अब हम देखने वाले हैं HR round क्वेश्चन। अभी हमने मेनली शायद 25 प्लस या 25 क्वेश्चंस देख लिए हैं। HR round क्वेश्चन से दोस्तों आप सभी को पहले मैं एक चीज बताने वाला हूँ। मैंने मे, मेरे आप चैनल पे जा सकते हो टेक एंड टारगेट पर, आप देख सकते हो मैंने कैप जेमिनी के बारे में कितनी वीडियोस डाल रखी है। अगर आप में से कोई भी कैप जेमिनी के लिए अप्लाई कर रहा है, और आप मैंने नोकिया ऑफ कैंपस ड्राइव डाल रखा है 2019 और 2020 बैच के लिए, तो दोस्तों जल्दी से जाइए और अप्लाई कीजिए। और दोस्तों अगर आप में से कोई भी टीसीएस में अप्लाई कर रहा है, टीसीएस डिजिटल आ रहा है, टीसीएस एनक्यूटी भी आ रहा है, तो मुझे जरूर बताइए कमेंट सेक्शन पे, मैं इसके ऊपर भी वीडियो जरूर बता-, बनाऊँगा दोस्तों। और दोस्तों ध्यान रखिए, अ, टीसीएस कोड बीटा का अगर आपका रह गया तो मुझे बताइए, और टीसीएस कोड बीटा पर मैंने एक वीडियो भी बना रखा है यश का, वो भी जरूर देखिए। और दोस्तों कैप जेमिनी का मैं बता दूँ, इसमें जो प्रिया थी उसका जो मैंने इंटरव्यू लिया था ये भी दोस्तों सेलेक्ट हो गई थी। मुझसे कुछ लोग पूछ रहे थे प्रिया सेलेक्ट हुई या नहीं, प्रिया भी दोस्तों सेलेक्ट हो गई है। और मेरा खास दोस्त जो धनंजय था, और इसका तो दोस्तों हुआ ही बहुत अच्छा था, मैंने लास्ट वीडियो में बता दिया। तो, तो दोस्तों आप मेरे चैनल पे और भी जॉब और इंटर्नशिप्स फाइंड कर सकते हो और इंटरव्यू एक्सपीरियंसेस। एंड अगर आपको कोई क्वेरी हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए, मैं आपकी वो भी सॉल्व करूंगा। तो दोस्तों चलिए और देखते हैं HR round क्वेश्चंस। पहला है इंट्रोड्यूस योरसेल्फ। तो ये बहुत कॉमन क्वेश्चन है, मैं पिछली वीडियोस में भी बता रखा है। Introduce yourself is just to start a start a conversation between you and the interviewer, and it can be asked in different way also. Tell me about yourself. So be specific, be precise, but in this HR round don't, uh, don't try to include your project and, uh, technical skills. Be, uh, uh, try, uh, try to include your activities or co-curricular activities that you have done in your college tenure.
Tell something about your family background. In this question, you just need to tell about your family, what your father do, what your mother do, and if you have a sibling, do tell do tell him about them also. Like, eh, and if your sibling is doing some higher education or or he is doing something else, so do tell him. Next question is why LTI, why you want to join LTI. So this question is also very important even in the Capgemini. Like this time they are asking why Capgemini. So like if this question will be thrown up to you, why LTI, so you need to uh, tell them some importance, what are the advantages of joining LTI, because you can tell them like uh, if I join LTI, uh, I'll get a huge exposure, I'll be much uh, uh, I learn new technologies in one year only. Like you need to put some advantages and you need to like like आपको बहुत सारा मक्खन लगाना है जिससे इंटरव्यूअर को लगे कि या you are interested. Next sir, should attendance be mandatory in college? ये दोस्तों बहुत ही आउट ऑफ क्वेश्चन आ गया, सिचुएशन बेस्ड क्वेश्चन था जो आपको आंसर देना था। Should attendance be mandatory in college, तो आप आंसर दे सकते हो। सर अगर मेरे से पूछा जाता है तो दोस्तों मैं आंसर जरूर दूंगा। एक जगह इंपॉर्टेंट भी है क्योंकि अगर आज अटेंडेंस इंपॉर्टेंट नहीं होगी तो हम अटेंड नहीं करेंगे, but on the other end we all know is कि हम जो खुद पढ़ाई करते हैं वो कॉलेज में नहीं करते। सो so, इसमें न्यूट्रल रहना है, बट हाँ ये आपको उस समय येस बोलना है, नो मत बोल देना, क्योंकि this this thing is mandatory in all the colleges, you need to say yes. Future of sports in India. So दोस्तों आप इसमें एग्जाम्पल दे सकते हो पीवी सिंधु का, साइना नेहवाल का, जो बैडमिंटन जैसे गेम का जिसमें इंडिया में इतना स्कोप नहीं था कुछ साल पहले, इन दोनों ने जो इंडिया में इतना ग्रोथ किया है इस गेम को लेकर, तो आप इस गेम के बारे में बता सकते हो। आप क्रिकेट के बारे में इतना मत बोलिएगा क्योंकि हम इंडियन सिर्फ क्रिकेट ही खेलते हैं, बट फ्यूचर ऑफ स्पोर्ट्स में दोस्तों आप बाकी चीज़ें इंक्लूड कर सकते हो, लाइक हमारे यहाँ कबड्डी लीग होती है, लाइक कितनी चीज़ें फुटबॉल लीग हो रही है, लाइक कितने यंग स्पोर्ट्स पर्सन को इंथुसियास्ट उनको पुश किया जा रहा है। <coughs> सॉरी गाइस। नेक्स्ट था what are your views about online exams. दोस्तों इसी साल का क्वेश्चन है, ऑनलाइन एग्जाम्स चल रहे हैं, आपके क्या व्यूज है? कुछ भी नेगेटिव मत बोलना कि सर चीटिंग हो रही है, वो हो रही है, ऐसा कुछ मत बोलना। जरूर बोलिए sir it's going all well and, uh, and it's a very good method of conducting exam because people, uh, because, uh, student can easily sit the, uh, student can easily give exam by sitting on their homes. So do not try to give any answer that will give a negative impact. Next, the how digitalization is helping. Like how digitalization is helping in this question, you can give the example of Amazon, Flipkart, and like Paytm and what other apps. If you know any digitalization app that you are using, like Zomato or any other app that you are using for your accessibility. Next is what are your hobbies? You need to say something like that, uh, that give a good impression. You can say, sir, I solve Sudoku, I read, uh, novels, and I do watch English, uh, series. So, so this can impact, like this can, uh, make a good impression. Uh, next is why do you want to join this company? So this question was not asked this year, like why LTI and why do you want to join this company is the same, uh, uh, like these questions are almost same. You just need to answer the same thing. Like you need to like tell uh, all what are all what all are the advantages of uh, joining LTI, what will you get after joining an LTI, and uh, थोड़ा मक्खन दोस्तों लगाना ही है उस कंपनी का आपको उसके सामने। Do you have any questions? Uh, this question is mostly asked to everyone, and do try to ask at least one to two questions to our uh, to an interviewer, because the thing is, if you ask one to two questions, like if you ask sir what will I get, uh, sir, uh, what are uh, so on what technologies I will be working once I'll be selected, you can ask this question. Even you can ask sir, uh, like uh, how much time will I take to like upgrade और promote, like कितना टाइम लगता है LTI में। आप ऐसे क्वेश्चंस पूछ सकते हो, क्योंकि इन क्वेश्चंस पूछने से ऐसा लगता है कि इंटरव्यू की बच्चा कंपनी में इंटरेस्टेड है। सो ट्राई कीजिए, इन सब क्वेश्चंस को जरूर पूछेगा दोस्तों। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है, why should we hire you. इसमें दोस्तों बताइए sir I have prepared this, आपकी कंपनी में ये ये लैंग्वेजेस यूज होती है, मुझे सारी आती है, and I have done a lot on and I have done a lot of projects. तो अपने बारे में बताइए, why should we hire you sir, मुझे ये आता है। मतलब बी कॉन्फिडेंट, आपको उस समय एक तरीके से अपने आप को सोल्ड करना है कि भाई मुझे ले लो सर, बाकी बच्चों में से मैं अच्छा क्यों हूँ, आपको ये बताना है दोस्तों। अगर लास्ट में मैं यही बताऊंगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और कमेंट सेक्शन में बताइए अगर आपको और भी कोई क्वेश्चन है, और कमेंट सेक्शन में ये भी बताइए वीडियो कैसा लगा दोस्तों। इस पे मैंने बहुत सारे टेक्निकल क्वेश्चंस इंक्लूड किए हैं दोस्तों। दोस्तों जाने से पहले मैं यही बताऊंगा, प्लीज चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक कर दीजिए। दोस्तों हम जल्दी मिलते हैं अपनी नई वीडियो में नए टेक अपडेट के साथ। जब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।